एक बहुत ही अच्छी बात कही गई है कि जब तक तुम डरते रहोगे तब तक तुम्हारी ज़िंदगी के फैसले दूसरे लोग लेते रहेंगे। देखिए, इंसान के अंदर अगर डिसीजन मेकिंग पावर नहीं है, यानी कि निर्णय लेने की, लेने की क्षमता नहीं है, तो वो इंसान कुछ भी नहीं कर सकता ज़िंदगी में। तो आप जो है अपने अंदर डिसीजन मेकिंग पावर को यानी कि निर्णय लेने की क्षमता को विकसित कीजिए। इससे आपको ज़िंदगी में अपने सभी काम को करने में आसानी मिल जाएगी कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो अगर आपने इस क्वालिटी को डेवलप कर लिया तो समझ लीजिए ज़िंदगी की सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी आपके लिए। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे हम 6 नवंबर के Current Affairs पे, और आज की वीडियो में टोटल हम 12 मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs चर्चा करेंगे और साथ में इनसे जुड़े जितने भी स्पेशल फैक्ट हैं उन पर पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे। और इस वीडियो के लास्ट में आपका एक टेस्ट भी लिया जाएगा, तो इस टेस्ट को जरूर दीजिएगा। और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे टेलीग्राम चैनल पे, दोनों जगहों पे आपको इस वीडियो के PDF के लिए मिल जाएगी। और देखिए, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस करके वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के Current Affairs को लेकर। सबसे पहले बात कर लेते हैं कल के Current Affairs पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों की। देखिए, प्रश्न का पहला प्रश्न था कि हाल ही में किस राज्य में भारत की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली ट्रेन का उद्घाटन किया गया है? तो देखिए, ये राज्य आपका केरल है। और दूसरा था कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने चीनी पटाखों के आयात या फिर बिक्री को दंडनीय अपराध घोषित किया है? तो देखिए, ये राज्य सरकार आपकी हरियाणा की है। और तीसरा था कि हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री मेसुत यिलमाज का निधन हो गया? तो देखिए, जो आपके मेसुत यिलमाज हैं ये तुर्की के प्रधानमंत्री थे। और चौथा था कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने किसको महिला टी ट्वेंटी चैलेंज का टाइटल प्रायोजक घोषित किया है? तो देखिए, जो आपका भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है इसने जो आपका जियो है, देखिए जियो का सिम सब यूज़ करते होंगे, ठीक है, तो जियो को जो है महिला टी ट्वेंटी चैलेंज का टाइटल प्रायोजक घोषित किया है। पांचवा था कि हाल ही में किसे मुंबई पोर्ट ट्रस्ट का नया अध्यक्ष अपॉइंट किया गया है? तो देखिए, इनका नाम है राजीव जलोटा। और आज के Current Affairs का पहला प्रश्न है कि हाल ही में कौन तीसरी बार आइवरी कोस्ट के राष्ट्रपति चुने गए? तो देखिए, एक छोटा सा देश है अफ्रीका में आइवरी कोस्ट, इसके अभी हाल ही में तीसरी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं अल्सेन और टारा। देखिए, और जो आपके अल्सेन और टारा हैं ये कुछ ऐसे दिखते हैं, इनकी उम्र 78 साल है वर्तमान में। देखिए, ये पहली बार 2010 में राष्ट्रपति चुने गए थे, कहाँ के? आइवरी कोस्ट के। और उसके बाद फिर 2015 में चुने गए थे और फिर जाके फिर 5 सालों बाद 2020 में ये तीसरी बार जो है आइवरी कोस्ट के राष्ट्रपति चुने गए हैं। और इसके अलावा देखिए, ये आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। देखिए, इन्होंने जो है नवंबर 1990 से लेकर नवंबर दिसंबर 1993 तक कोट डे आइवरी यानी कि आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री के रूप में भी कार्य किया था। देखिए, आप कंफ्यूज मत होइएगा, हिंदी में आइवरी कोस्ट लिखा हुआ मिलेगा और जो आपका ये आइवरी कोस्ट देश है, अंग्रेजी में इसका नाम कोट डे आइवरी लिखा हुआ मिलेगा। तो आइवरी कोस्ट के तीसरी बार राष्ट्रपति कौन बने हैं? अल्सेन और टारा। और आइवरी कोस्ट की लोकेशन थोड़ा सा मैप में देखेंगे। देखिए ये आपका वर्ल्ड मैप ग्लोब दिख रहा है आपको, ठीक है। तो हमें कहाँ जाना है? अफ्रीका के रीजन में। ये आपका अफ्रीका महाद्वीप है और यहाँ भी ये रेड स्पॉट जो दिख रहा है आपका है कोट डी आइवरी। और अगर अफ्रीका के मैप को आप जूम करेंगे तो आपको ये वाला पार्ट दिखेगा, ठीक है। और अफ्रीका में देखिए यहाँ पे जो आपका देखिए मैप को कभी भी अगर हम देखते हैं तो ये आपका ऐसे एक सिंबल बना लीजिए। ये आपका होगा नॉर्थ, ये आपका हो गया साउथ, ये आपका हो गया ईस्ट, ये आपका हो गया वेस्ट, ठीक है। तो जो आपका वेस्ट अफ्रीका है, देखिए वेस्ट अफ्रीका में आपको कोट डे आइवरी कुछ इस स्थान पे आपको लोकेटेड दिखेगा। और जो आपका ये आइवरी कोस्ट यानी कि कोट डे आइवरी देश है, इसकी कैपिटल है यमसौक्रो और मुद्रा यहाँ की है पश्चिम अफ्रीकी CFA फ्रैंक। और ये आपका अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है, मैंने बताया आपको अभी। और यहाँ की पॉपुलेशन है 2.51 करोड़। दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किसे न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम का नया बल्लेबाज कोच अपॉइंट किया गया है? तो देखिए अभी हाल ही में न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के नए बल्लेबाजी कोच बनाए गए हैं ल्यूक रॉन्की। देखिए जो आपके ल्यूक रॉन्की हैं, इनका कार्यकाल वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ घरेलू श्रृंखला से शुरू होगा। और आपको बता दूं जो आपके ल्यूक रॉन्की हैं, इनका जन्म न्यूजीलैंड में हुआ था। देखिए जो आपका न्यूजीलैंड देश है, यहाँ के प्रधानमंत्री हैं जेसिंडा अर्डन, जो कि अभी हाल ही में पीएम चुनी गई हैं, कहाँ की? न्यूजीलैंड की। और कैपिटल यहाँ की है वेलिंगटन, पॉपुलेशन है 48.9 लाख। और न्यूजीलैंड की न्यूजीलैंड का मैप आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस स्थान से रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ के द्वारा पिनाका रॉकेट प्रणाली के उन्नत संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? देखिए जितने भी मिसाइल्स हैं इंडिया की, सबको अपग्रेड किया जा रहा है इस समय। तो किसकी मारक क्षमता कितनी पहले थी और कितना बढ़ाकर किया गया है और कहाँ पर इसका अभी हाल ही में परीक्षण किया गया है, ये तीन चीज़ें आप याद रखिएगा, यही एग्जाम में पूछी जाएंगी। हम बात कर रहे हैं पिनाका रॉकेट प्रणाली की। इसके अभी हाल ही में उन्नत संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है ओडिशा तट से, ओडिशा के एकीकृत परीक्षण रेंज चांदीपुर से। तो ओडिशा के चांदीपुर में भी हाल ही में इसका परीक्षण हुआ है। देखिए जो आपका ये पिनाका रॉकेट है, तो इसका जो अपग्रेडेड संस्करण है ये मौजूदा M K one, Pinaka M K one रॉकेटों की जगह लेगा। देखिए वर्तमान में जो आपका एम के वन पिनाका रॉकेट है, इसकी मारक क्षमता 40 किलोमीटर है, लेकिन इसको अपग्रेड करके अब 45 से 60 किलोमीटर कर दिया गया है, यानी कि जो इसका नया संस्करण होगा इसकी मारक क्षमता 45 से 60 किलोमीटर तक होगी। देखिए जो आपका ये प्लेस है चांदीपुर, ये कहाँ पर स्थित है? देखिए यहाँ पे आपको इंडिया का मैप दिख रहा है, ये पीला वाला पार्ट आपका ओडिशा है। और देखिए यहाँ पे आपका ओडिशा राज्य दिख रहा है। ओडिशा राज्य में आप थोड़ा सा अगर ईस्ट में आएंगे तो यहाँ पे देखिए एक छोटा सा प्लेस आपको दिख रहा है रेड स्पॉट में, चांदीपुर। तो यहीं से इसका परीक्षण अभी हाल ही में किया गया है। और चौथा प्रश्न है कि ONGC विदेश लिमिटेड के नए मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ कौन बने? तो देखिए जो आपका ONGC विदेश लिमिटेड है, इसके नए एमडी और सीईओ बनाए गए हैं ए के गुप्ता। देखिए आप बता दूं जो आपके ए के गुप्ता हैं ये इस पद पर साझेदारों, सहयोगियों, नियामकों, ग्राहकों और राष्ट्रीय तेल कंपनियों के साथ वाणिज्यिक वार्ता को संभालेंगे। और जो आपका ओवीएल यानी कि ओएनजीसी विदेश लिमिटेड है, देखिए ये जो है भारत की एक अंतर्राष्ट्रीय पेट्रोलियम कंपनी है और ये जो है राष्ट्रीय तेल और गैस प्रमुख जिसका नाम है तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी कि oil and natural gas corporation limited की जो है ये विदेशी शाखा है। और देखिए जो आपका ओएनजीसी विदेश लिमिटेड है इसको स्थापित किया गया था 1965 में, मुख्यालय इसका है नई दिल्ली में। तो ये डिटेल्स याद रखिएगा ओएनजीसी के बारे में। लेकिन जो सबसे मुख्य बात है याद रखनी है कि ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं, इनका नाम है ए के गुप्ता। और पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय सेना प्रमुख एम एम नरवणे यानी कि मनोज मुकुंद नरवणे जो है इनको किस देश के द्वारा मानद जनरल पद से सम्मानित किया गया है? तो देखिए ये करिश्मा भी हाल ही में नेपाल में हुआ है। भारत और नेपाल के बीच में काफ़ी तनातनी चल रही थी, लेकिन अब ये धीरे धीरे सही होते दिख रहा है। देखिए अभी हाल ही में जो भारतीय सेना प्रमुख हैं मनोज मुकुंद नरवणे जी, ठीक है, इनको नेपाल की जो राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी, इनके द्वारा नेपाली सेना के मानद जनरल पद से सम्मानित किया गया है। और इन्हें जो है नेपाल की राजधानी काठमांडू में स्थित राष्ट्रपति के आधिकारिक निवास जिसका नाम है शीतल निवास, इसमें एक विशेष समारोह में जो है सम्मानित किया गया है। और इस सम्मान समारोह में नेपाल के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली मौजूद थे और जो भारत के राजदूत हैं नेपाल में इनका नाम है विनय एम क्वात्रा, ये भी मौजूद रहे। देखिए इस एक पेज पे आपको कम से कम छः प्रश्न आपको मिलेंगे। पहला ये कि मनोज मुकुंद नरवणे को किस देश के द्वारा मानद जनरल पद से सम्मानित किया गया, तो ये देश आपका नेपाल है। दूसरा, नेपाल के राष्ट्रपति कौन है, विद्या देवी भंडारी हैं। तीसरा, नेपाल के जो प्रधानमंत्री का क्या नाम है, के पी शर्मा ओली है। और सबसे इंपॉर्टेंट, नेपाल में भारत के राजदूत कौन है, विनय एम क्वात्रा है, ये चीज़ याद रखिएगा। और नेपाल की राजधानी वगैरह तो पता ही होगा, काठमांडू है, ठीक है। और यहाँ पे एक विशेष टर्म निकल गया है कि नेपाल के राष्ट्रपति का जो आधिकारिक निवास है इसका क्या नाम है, शीतल निवास। देखिए ऐसे ही मैं आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट इसलिए देता हूँ क्योंकि एक प्रश्न से आपके कम से कम चार से पाँच छः प्रश्न तैयार हो जाएँ। तो देखिए वीडियो में तो आपको बारह तेरह चौदह प्रश्न मिलते हैं, लेकिन ये टोटल अगर देखें वहाँ पे जो सारे फैक्ट होते हैं उनको मिलाकर आपका डेली कम से कम सौ से डेढ़ सौ प्रश्न तैयार होता है एक वीडियो से। तो जितने फैक्ट मैं आपको बताता हूँ उसको नोट करते रहिए और यही एग्जाम में पूछे जाते हैं। पिछले दस सालों का मेरा ये एक्सपीरियंस रहा है। छठा प्रश्न है कि हाल ही में किसके द्वारा कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई और आने वाले दिनों में महामारी से निपटने के प्रयासों पर टिल we win नाम की एक नई पुस्तक तैयार की गई है। तो देखिए जो ये नई पुस्तक है टिल we win, इसको तैयार की गई है रणदीप गुलेरिया के द्वारा। और रणदीप गुलेरिया कौन है, इनका नाम आपको पता होना चाहिए। देखिए ये जो है जो आपका एम्स दिल्ली है इसके निदेशक हैं रणदीप गुलेरिया। और जो आपकी ये पुस्तक है टिल we win, तो इसको इन्होंने अकेले नहीं लिखा, इन्होंने दो डॉक्टरों का सहयोग लिया इसमें। देखिए जो आपके एम्स के निदेशक हैं रणदीप गुलेरिया और प्रमुख सार्वजनिक नीति और स्वास्थ्य प्रणालियों के विशेषज्ञ हैं चंद्रकांत लहारिया और प्रसिद्ध वैक्सीन शोधकर्ता और वायरोलॉजिस्ट हैं गगनदीप काग। तो इन तीनों ने मिलकर जो है इस पुस्तक को लिखा, इसका नाम है टिल we win.
सातवां की हाल ही में एच जी सोम सोमशेखर राव का निधन हो गया, ये कौन थे? तो देखिए जो आपके एच जी सोमशेखर राव हैं ये जो है एक कन्नड़ रंगमंच और फिल्म अभिनेता थे और इन्होंने 1975 की कन्नड़ फिल्म गिजगाना गुड्डू से बड़े पर्दे पर अपने करियर की शुरुआत की थी। और इसके अलावा जो आपके एच जी सोमशेखर राव थे तो ये जो है एक लेखक भी थे और इन्होंने एक आत्मकथा सहित कुल 25 पुस्तकें भी लिखी थी। तो काफ़ी मल्टी टैलेंटेड रहे, ये लेखक भी थे और ये कन्नड़ रंगमंच और फिल्म अभिनेता भी थे। कौन? एच जी सोमशेखर राव। आठवां प्रश्न है कि हाल ही में मेहंदी में, देखिए मेहंदी एक फिल्म का नाम है, ठीक है, तो फिल्म मेहंदी में काम कर चुके किस अभिनेता का निधन हो गया? तो देखिए ये अभिनेता आपके थे फराज खान। देखिए फराज की जो बॉलीवुड डेब्यू थी ये उन्नीस सौ छियानवे में हिंदी फिल्म फरेब से हुई थी। तो याद रखिएगा कि फिल्म फरेब में काम कर चुके और मेहंदी में काम कर चुके जो एक बॉलीवुड अभिनेता थे जिनका नाम फराज खान, इनका निधन हो गया है। नौवां प्रश्न है कि cooperation afloat readiness and training किन दो देशों का एक नौसैनिक अभ्यास है? तो देखिए जो आपका cooperation afloat readiness and training है ये अमेरिका और बांग्लादेश के बीच का एक नौसैनिक अभ्यास है और इस अभ्यास का समुद्री चरण अभी हाल ही में बंगाल की खाड़ी में अमेरिका और बांग्लादेश की नौसेनाओं के बीच में किया गया। और दसवां प्रश्न की हाल ही में एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य में बिजली वितरण नेटवर्क को बेहतर बनाने और अपग्रेड करने के लिए राज्य को कुल 132.8 मिलियन डॉलर का ऋण देने की मंजूरी की? तो देखिए एडीबी यानी कि एशियाई विकास बैंक जो है मेघालय को कुल 132.8 मिलियन डॉलर का ऋण देगा, यानी कि लोन देगा। किस लिए? मेघालय राज्य में बिजली वितरण नेटवर्क को बेहतर बनाने और अपग्रेड करने के लिए। और देखिए जो ये अमाउंट मिलेगा, कोष मिलेगा 132.8 मिलियन डॉलर का, तो ये कोष जो है ये मेघालय विद्युत वितरण निगम लिमिटेड की वितरण प्रणाली और वित्तीय स्थिरता को बेहतर बनाने में मदद करेगा। और मेघालय राज्य की बात करें तो देखिए यहाँ के मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा और राज्यपाल हैं सत्यपाल मलिक और मेघालय की राजधानी आपकी है शिलोंग। ग्यारहवां प्रश्न है कि विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व सुनामी जागरूकता दिवस को मनाते हैं 5 नवंबर को और इसकी थीम रही सेंडाई सेवन कैंपेन। देखिए सुनामी, सुनामी शब्द जो है ये एक जापानीज शब्द है, याद रखिएगा। एग्जाम में पूछा भी गया कि सुना, सुनामी शब्द जो है ये किस भाषा से उत्पन्न एक शब्द है, तो ये जो है एक जापानीज शब्द है, ठीक है। देखिए सुनामी जो है ये तूफान वगैरह जो आते हैं, चक्रवाती तूफान, उन्हीं का एक ये जो है बेहद खतरनाक रूप है। बारहवां प्रश्न की हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने गुवाहाटी के बाहरी इलाके खेतड़ी में सब्जियों के संरक्षण के लिए Indo Israel centre of excellence की आधारशिला रखी? तो देखिए ये राज्य आपका असम है। असम के मुख्यमंत्री जो सर्बानंद सोनोवाल हैं, इन्होंने बिहारी में असम के गुवाहाटी के बाहरी इलाके खेतड़ी में सब्जियों के संरक्षण के लिए Indo Israel centre of excellence की आधारशिला रखी है।
और जो आपका ये Indo Israel centre of excellence for vegetables product cultivation है, इसकी टोटल लागत होगी दस दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए। इसको याद रखिएगा। असम के मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल, राज्यपाल हैं प्रोफेसर जगदीश मुखी और असम की राजधानी क्या है? दिसपुर है। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs. और अब हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन पे। देखिए आज के क्वेश्चन का पहला प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में भारतीय मूल की प्रियंका राधाकृष्णन को किस देश में मंत्री बनाया गया? आंसर बताइए। और दूसरा कि हाल ही में सतीश प्रसाद सिंह का निधन हो गया, ये किस राज्य के छठवें मुख्यमंत्री थे? आंसर बताइए। और देखिए खास बात और है, जो आपका Monthly Current Affairs था अक्टूबर महीने का, इसका पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री ये तीनों अपलोड हो चुका है और इसको आप जरूर देख लीजिएगा। तो दूसरा प्रश्न क्या था कि हाल ही में सतीश प्रसाद सिंह का निधन हो गया, ये किस राज्य के छठवें मुख्यमंत्री थे? बताइए आंसर। और इनके बारे में कुछ विशेष बातें थी जो मैंने आपको कल के वीडियो बताई थी, तो उसको देख के रिवाइज कर डालिएगा। और तीसरा है कि हाल ही में मिशन सागर द्वितीय के तहत भारतीय नौसेना का युद्धपोत I N S Airavat किस देश में सौ टन खाद्य सहायता सामग्री के साथ भेजा जाएगा, भेजा गया था? बताइए। चौथा कि हाल ही में किस स्थान पर भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया की नौसेनाओं के बीच में मालाबार नौसैनिक अभ्यास किया गया? बताइए। पांचवा कि किस भारतीय राज्य के द्वारा गरीब परिवारों और सार्वजनिक कार्यालयों के लिए मुफ्त इंटरनेट के लिए पहली परियोजना लॉन्च की गई है? बताइए जल्दी से। तो इसी के साथ आज का Current Affairs समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे कल के साथ। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and have a nice day.